अब आपको बताने वाले घर पे प्लम्रिंग कैसे करते हैं आप खुद से अपनी प्लम्रिंग का काम कर सकते हैं और आपको पूरा माडूल दिखाऊंगे कैसे आप कहां से कितना पानी ले जाना है इसमें कुछ चीजिए आपको दियान रखनी होती हैं तो पहले आप मैं ले जाना अंदर तो एक यही पानी आपके जाता है हर जगह यह ताजा पानी इसको बोलते हैं जो भी जाएगा सप्लाई वाला पानी आपके टंकी में जाएगा और टंकी से सारा सप्लाई होगा आपके मकान में तो सबसे पहले अगर आपको ताज पानी जिज जिज जगह ले जाना है तो आप जैसे यह वाला पाइप आपका जाता है जहां पर आपको ताजे बानीक सप्लाई देना है वहां से आपको पॉइंट दिया है और लगवक दोस्तों यह पाइप जो होते हैं पीबीसी पाइप अप्रॉक्स दस मीटर 10 फिट का होता है अगर आपको जोञान करना है तो यह जोइंटर आता है और इसमें इसका पुर्ण में सावान बता दूंगा आपको क्या क्या मैटेरियल स्वेयर लगता यह इससे आप आप इसको ज्वाइप करते हैं यह जो अपयों कि अब आप देखें यह किषेंड है इस मकान में जो बना हुआ है यह किषेंड है तो यहां से आपको दो पाइप दिख रहे हूंगा अभी एक पाइप बूल लाओ सर्फ शामने वाला जो पाइप आया है यह ताजे बाने के लिए है तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यही ला सब्सक्राइब लगा तो यहां से यहां से एक जो पायप की सप्लाई दे सकते हो तो यहां से टी एक जोइंट है और यह आप देख रहा हो कि यह आप का चला गया है तंकी की ओड तो पहले यह बात्रूम के थोग कर जाएगा क्योंकि जो मकान इसका डेजाइन मना है इसमें टंकी जो रखा जाएगा बातरूम की उपर ही रखा जाएगा यह आप पर डिपेंट करता है यह आप टंकी कहां रखवा रहे हैं आपको इस आप से अर्जेस्ट करना पड़ेगा तो आप जैसे देखते हैं यहां पर आपको तीन पाइप दिखेंगे आप सिर्फ अभी एक पाइप याद रखो कि अभी हम तंकी पे ले जा रहे हैं उपर सप्लाई पानी तो आप आएंगे यहां पर ताजे पानी का अब यह यहां पर तीन पाइप है जिसमें आपका एक टंकी को भरने के लिए पाइप गया है उपर ठीक है और अगर आपको ताजा पानी बातरूम में चाहिए तो जो बाहर से सप्लाई आई होई थी ना जो बाहर से भी हम लोग पाइप लेकर आए हैं तो उसमें टी लगाकर हमने एक जॉइंट है यहां पर इसको टी बोलते हैं दोस्तों देखी कर नीची यह आपका एक टी है जहां से तीन पाइप यह ताजा वाली गालप जो बाहर से सप्लाई गालप आए था ना उसका यहां पर हमने एक टी लगाकर और यह जॉइंटर एल जिसको बोलते हैं यहां पर लगाकर यह यहां पर लगा दिया है टोटी ठीक है तो यह आपका ताजा पानी का हो गया सिस्टम और इसी पाइप की थ्रो यह जो पाइप ना इसी पाइप की थ्रो आपका यह देख तो जो ताजा पानी तो उसकी ने सप्लाई दे दी आपकी खिशिन में भी और आपके इस बातरूम में अब इससे हम लोग supply बीच वाला pipe है देखेगा बीच वाला आप याद रखें तो ये देखी गया है ये supply को ऊपर से पानी आएगा ठीक है आप देखी बीच वाला जो pipe था ये ऐसे ऐसे यहाँ पर आया ये देखीगा बीच वाले pipe को और यहाँ अब आपके बातरूम में supply पर एक टोटी लगा दिया जो टंकी का पानी हम लोग यूज करेंगे अपने बातरूम इठीक है वो ये लगा हुआ है और ये एक के आपका फुवारा के लिए जो होता न ये एक joint होता है इससे जैसे पानी on and off करेंगे जब भी हम तो ये लगा दिया और उपर आपका देख सकते हैं वहाँ पर आपका फुवारा लग जाएगा ठीक है अब यही लाइन जो यहाँ पर नीचे थी यह आप यहाँ देखी है यह टी लगाता यह पाइप चला गया गीजर के लिए ठीक है तो उबर आपका गीजर रख जाएगा उस जगह ठीक है आपर जगह बनानी पड इस वाले पाइप से यह गीजर की सप्लाई के लिए गया गीजर गया उसने गरम किया और वापस आके यहाँ पर आपको पानी इसने दे दिया तो यह तो हो गया आपका टंकी का एक पाइप का क्योंकि अब यह पाइप है केवल आधा इंचे का दोस्तों तो यहाँ पर आप बीच वाला तो टंकी वाला यह वाला भी टंकी से सप्लाई आएगा नीचे पानी तो यह क्यों दिया है कि अगर पानी सब्सक्राइब सोचो कि अगर आधा इंच पूरी पूर्ती नहीं कर पाएगा ना तो हम उसकी लिए एक और लाइन ला रहे हैं जिसमें वो उसका आया पाई देखिएगा अब यह यहां पर टी लगा कर यह जो मैंने बनाया है ना दोस्तों यह आपका देख लिए गया है आप देख रहे होगे यह जो ऊपर आपको दिख रहा है ऊपर वाला पॉइंट यह आपका फ्लैस के लिए है सबस्दाट अगर आप ट्वालिट लेगी अब यही जो टी वाला पॉइंट था तो अब यहां से हम बाहर ले चलना है इसको इसको हमें एक ही यूज करना देखेगा आप साइड में सबस्दे साइड वाला पाई फी इधर गया है और इस मकान में जो जो तुस्तों डिजाइन है यहां पर आपका लग जाएग आप घर पर बहुत ही आसानी से कर पाएंगे और यहां पर कुछे जो टूल्स शामान यूज होता है उसका मेरे पास स्लिप है और मैं आपको बता देता हूँ कि सारे शामान अगर आप मार्गेट से ले आते हैं तो आप बहुत ही आसानी से घर बैचे प्लंबरिंग का काम क अगर आप प्लानिंग नहीं करेंगे तो आप कहीं नहीं गलती जरूर करेंगे तो पहले से आप प्लानिंग कर लें कि हमें आप बेशन लगाना है यहां पर टोटी देना यह सब कुछ पहले से प्लान कर लें तभी आप पूरा काम कर पाएंगे तो यह मैं आपको एक हमारे इसका rate अलग-अलग city पे अलग-अलग होता है, मेरे यहां 130 रुपए का एक पाइप दिया है, तो 20 रुपए का 26 रुपए है हो गया, और 40 यहां पर गुनिया लगी है दोस्तों, गुनिया को बोलते हैं, जो joint करने के लिए यूज करते हैं, तो 2 रुपए को इसको बोलते हैं, तो यह 40 है, 10 रुपए का एक दिया है, तो 400 रुपए का ओगा, और 10 T होगा, जो T मैंने बताया है, जहाँ पर 3 पाइप यूज होते है, यह लगबग 12 रुपए का दिया है, तभी 120 रुपए होगा, और 10 socket दिया है, यह भी joint कर आता है, यह 10 रुपए का दिया है, और 10 गुन के यहां पर आते हैं ना कि सको बोलते हैं यह देखिए यहां पर आपका ठोटी लगए गई अ इसलिए यहां पर यह पर एक जोइंड करके देख लेता है यहां पर डेकर भिथा प्लग्ट कर ढ़लते है जिसको अब जब टोटी लगेगा इसको खोल कर यहाँ पर टोटी यूज़ कर ली जाएगी और अब मैं आपको बताता हूँ दस गुनिया पर टी ब्रॉस टी ब्रॉस टी ब्रॉस दोको सेम होता दोस्तों अगर सफोर्द आपको तो तीन जगे ले जाना जैसे यह वाला टी ब्रॉस है नीचे भी पाइप गया है और यहाँ उपर भी सप्लाई गया और यहाँ पर टोटी भी लगानी तो इसको में टी ब्रॉस यहाँ पर यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर एक टोटी भी देनी थी और उपर नी तो ये socket brush जो होता है ये जो आपके दो चीज़े जोईंड करने के लिए बनाया गया ये इस वाले portion को बोलते हैं socket brush तो यह वाला है क्योंकि यहां पर अगर आप supply करनी है क्योंकि यहां पर यह आन एर-off वाला system लगाया था तो यहां पर जो चीज भी लगाये आप इसको बहुत ही मजबूत लगाना होता है क्योंकि अगर प्लास्टर हो या था फिर तोड़ने बहुत ही problem मिलती है अब इसके वाद तीन तो यह हो गया, दो टेप, टेप दोस्तों यह नॉर्मल टेप होता है, जैसे इसको जॉइंट किया था न हमने, तो पानी लीकेज ना हो, इसलिए टेप लगा कर इसको जॉइंट करते हैं, और चार कैप, कैप दोस्तों उपर यूज होता है, जब भी अगर आपको अभी टोटी नहीं लगाना था, तो आप इसको बंद करने, इसमें आपका कोई मिट्टी या दूल कुछी नहीं आ जाए, और इसके बीज आपका हुक लगता है, हो कि दियो दोस्तों यह होता है, आपको दिखा देता हूँ, आप यह देख तो यह होता है, यह जैसे बाहर पाइप आता है, इसको इसमें फिट कर देते हैं, इसको दबाव लिए रहता है, बाहर नहीं निकल पाता है, यह हो गया आपका, और दोस्तों इसमें आपका यह पाइप बाहर न निकले, और इसके बाद एक कैंसिल, एक कैंसिल यह लगा है, ओके दोस्तों कैंस अवारा के लिए पानी ले जा रहे इसको कैंशल बोल रहे हैं और यहनों ने जोड़ा है 445 रुपए का एक और एक आरी ब्लेड वो काटने आटिंग लिए अपने सामान मंगा है उसने और अगर आप शिंग की बात करें तो जो इस वाले मकान में लगा है 14, 16 वाई, 18 के शिंग लगा है यह अप्रोक्स मेरे हैं 7500 रुपए के दिया यह अलग-अलग प्राइस डिपेंड करता है दोस्तों आपके सहर में रह रहे हैं कहीं सस्ता भी होता है कहीं महंगा भी होता है तो टोटल कितने आइटेम होगा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, शाथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोधा चोधा आइटम आपको प्लम्बरिंग के यूज मतलब जब भी प्लम्बरिंग करेंगे तो चोधा आइटम आपको लाने पड़ेंगे और आप दुकानदार से बात कर लें, जब लाएं तो अगर कोई, कुछ भी सामन बचता है आपका तो उसे रिफंड कर सकें तो मेरे चोधा आइटम में लाया था, टोटल 22,35 रुपए का हुआ था, तो ये सारा आइटम लाया, फिर जो मेरे याँ प्लम्बरिंग का दोस्तों, इस समें रेट चल रहा है, अलग-अलग सिटी पर डिपेंड करता है, मेरे याँ पंदरा रुपए फिट लेते हैं, इस तो मैंने सोचा कि आप लोगों जरूर बताएं, अगर आप खुद कर सकें, बहुत बेच्ट है, थोड़ा से दिमाग लगाना पड़ेगा, आप कर लेंगे और आप पैसे बचाएंगे, और अपने शाब से प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से बताना रहें, तो सबसे पहले आप यह डिसाइड करें, आपको कहां पर कौन सी चीज लगानी है, इसके बाद आप प्लंब्रें का काम बहुत ही आसानी करेंगे, तो एक सीधा सा पाइप बाहर से जो सप्लाई के पानी आएगे, वो टंकी पे जाएगा, अगर ताजा पानी जहां पानी जा रहे हैं, और पहले से सारी चीजें आप डिसाइड कर लें, आप यह चौक यह खड़िया लेकर आप पहले पूरा डिजाइन बना लें दिवालों पे, इसके बाद कटाई कर सकते हैं, और आसानी से प्लंबरिंग का काम अपने घर पर कर सकते हैं, और अगर कोई प आउट है, तो मझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, थैंक्स वाचिंग,